दोस्तों नवस्कार दो ऐसी चीजें मैं आज आज आपको बताने जा रहा हूँ जिनको अगर आपने गर्मी और बारिस के मुसम में अपनी बक्रियों को खिलाया पिलाया तो भाई बहुत बड़ी समश्या के लिए तयार रहना ये आगे जाकर किसी न किसी रूप से आपकी बक्री को बिमार करने वाली है नुकसान करने वाली है अगर ग्याबिन है तो गर्म पात करवा देगी बच्चा है तो बिमार हो जाएगा और अगर मानने जीए मैल ब्रिडर बड़ा है या बक्री बड़ी है तो भाई उसके digestion को disturb कर सकती है वो कौन सी ऐसी दो चीजें है जो गर्मी के मौसम में किसी भी शुरुत में नहीं किरानी चाहिए नमबर वन जो चीज है वो है friend, oil feeding यानि तेली ये चीजे देना यानि तेल देना कई भाई जो है वो सरसो का तेल देते हैं कई भाई तिल का तेल देते हैं तो कई भाई डाड़ला या कई भाई देसी घी देते हैं तो तेली ये oily चीजे जितनी भी है आप बारिस के मौसम में और गर्मी के मौसम में प्ली जहां तक हो सके avoid कीजिए अब आप कहोगे साब मैं तो बिलकुल बंद तो करी नहीं सकता तो भाई मातरा को आदा या one-fourth कर दीजिए इतना तो कर सकते हैं कि मातरा को कम कर दीजिए ताकि इसके जो नुकसान है वो नहीं होंगे मैं तो आपसे यही कहुँगा कि प्लीज बंद दीजिए ये चीज़ें जो तेल वाली चीज़े हैं जो तेल आप डैरिक दे रहे हैं गर्मी के मौसम में ये बहुत जादा नुकसान करेगा पहरी चीज़ इसको बंद दीजिए दूसरी चीज़ जो हम ले रहे हैं उसमें कुछ गर्मी के आहार ले रहे है यानि गर्मी का जो आहार है गर्म आहार है वो आप बिल्कुल बंद कर दीजिए ये बहुत बड़ा नुकसान करेगा आपकी बंद दीजिए अब गर्मी में गर्मी का आर कुन सा है गुड गर्मी करता है तो मत दीजिए अजवायन गर्मी करती है मत दीजिए बाजरा गर्मी करता है मत दीजिए शौंट गर्मी करती है मत दीजिए ऐसे बहुत से और भी कई प्रोड़क्ट हैं जो कि गर्मी करते हैं गरम तासीर वाली बंद कर दीजी, यह सेकंड बात है जो आपको ध्यान रखना है, हाँ कई बार जब जैर नहीं गिरती है ताजा गाने के बाद, तो गुड़ जवाइन का काड़ा दिया जाता है, या पिर जब आपको किसी बकरी को हीट में लाना है, उस समय आप बाजरा दे सकते हैं, या पिर कभी सर्दी जुखाम सर्द गरम बन गई है, तो इलाज के रूप में हम सौन्ट का इस्तेमाल करते हैं, बुर जवाइन का इस्तेमाल करते हैं, तो वह तो चल जाता है, लेकिन आप अगर रेगूलर फीडिंग करा रहे हैं, अक्सर में देखता हूं कई गुड़ और बाजर और ये जो दोनु चीज़ें, तेलिये चीज़ें और गरम आहर की चीज़ें, आज से ही बंद कर दीजिए, बहुत बढ़ी आ रहेगा, इसके अलवा अगर बकरियों के स्वास्ते से रिलेटेट, कोई वे प्रस्न आपके दिमाग में है, तो हमने रामावत एनिमल एप शु महां जाकर के आप गौट सेशन में चले जाएए, और फ्री लाइव में अपना प्रस्न जो भी होता है वो लिख सकते हैं, अपनी जो भी समश्याएं हैं, उनको हमसे शेर कर सकते हैं, रोज वहां लाइव आकर के आप लोगों की समश्याओं को सोलुशन करेंगे, तो भाई आजे आएए